अगर आपने समझो टेन रुपीज़ का रिस्क लिया है तो आप थर्टी रुपीज़ का या ट्वेंटी रुपीज़ का टारगेट रख सकते हो। जैसे वो आपका टारगेट आ जाता है, या तो आप अपनी sixty, seventy, eighty percent position close कर सकते हो। अगर आपको ये पॉसिबल नहीं है कि आप किसी भी स्टॉक में ट्वेंटी रुपीज़ से हंड्रेड रुपीज़ की जर्नी एक ही ट्रेड में ले सको, तो टाइम कोई भी प्रिडिक्ट नहीं कर सकता है, बट हम अच्छे ट्रेड को प्रिडिक्ट कर सकते हैं। और वही मैंने यहाँ पे किया और वही मैंने आप लोगों को समझाया। टाइम स्टॉप लॉस करके भी हमारी चीज़ होती है, वो स्टॉक में ये मेथड बहुत अच्छी तरीके से काम करता है क्योंकि हम लोग ट्रेंड को फॉलो करने की कोशिश कर रहे हैं और जो स्टॉक ट्रेंड में रहेगी उसमें ये मेथड बहुत अच्छी तरीके से यूज होगी। नमस्ते दोस्तों, मैं Vijay Thakkar और आप लोगों का सबका स्वागत है हमारे एक नए video में। अभी आज के video में मैं आप लोगों के साथ एक swing trading का कॉन्सेप्ट शेयर करने वाला हूं, जो कॉन्सेप्ट को मैं है ना रेगुलर बेसिस पे यूज भी करता हूं। और ये कॉन्सेप्ट शेयर करने का मैंने आप लोगों के साथ क्यों सोचा, उसका रीजन ये है कि रिसेंटली अभी मैंने है ना, मैं आप लोगों को यहाँ पे चार्ट में, अ, मतलब यहाँ पे दिखा भी देता हूँ। मैंने फिफ्थ सितंबर को है ना एक स्टॉक अपने ट्विटर अकाउंट में शेयर किया था, उसका नाम था जीएमडीसी लिमिटेड और उसका प्राइस वो टाइम पे 261 चल रहा था। और मैंने वो ट्वीट में लिखा था कि after a good move from 180 with good volume stock has been consolidated since 6 days. मतलब वो 6 दिन, मतलब एक 180 से 261 तक आया, उसके बाद वो स्टॉक वही लाइन पे ऑलमोस्ट 6 दिन से ज्यादा कंसोलिडेट कर रहा था। और वो टाइम पे मैंने आप लोगों के साथ ये चार्ट भी शेयर किया था। मेरा बोलने का मतलब ये था वहां पे कि अगर ये स्टॉक कंसोलिडेशन को वापस से ब्रेक करता है तो हम लोगों को एक अच्छी गुड मोमेंटम देख-, देखने मिलेगी। और मैंने यहाँ पे लिखा भी था will gain momentum again about 261। तो यहाँ पे कॉन्सेप्ट क्या था कि कोई भी स्टॉक रैली देने के बाद है ना एक होल्ड डाउन करता है और फिर वापस कंसोलिडेट करता है और फिर वापस वो कंसोलिडेशन के रेजिस्टेंस को ब्रेक करता है और वापस से एक नई रैली करता है। तो यहाँ पे हम लोग ने ये मैंने आप लोगों के साथ फिफ्थ सितंबर को शेयर किया था। फिर आप लोगों ने देखा कि 29 सितंबर तक ये स्टॉक है ना 320 हो गया था। आप यहाँ पे देखो ये कॉन्सेप्ट हम लोग ने यहाँ पे शेयर किया था और अच्छा खासा ये स्टॉक ने एक मोमेंटम गेन किया और 320 तक चला गया। तो वापस से मैंने अपडेट किया था कि भाई सिंपल कॉन्सेप्ट था और अच्छी तरीके से रिजल्ट मिला। अभी वापस से मैंने ये आज अपने ट्विटर अकाउंट पे, मतलब आप लोग ये 11th अक्टूबर को video देख रहे हो, मैं टेंथ अक्टूबर की बात कर रहा हूँ, अभी हम लोग टेंथ अक्टूबर को रिकॉर्ड कर रहे हैं। तो मैंने यहाँ पे फिर से अपने ट्विटर पे ये ट्वीट किया था, again same setup, good above 342, weak below 317। मेरा बोलने का मतलब आप लोगों को कोई ट्रेड देना नहीं था, सिर्फ मैं आप लोगों को ये ट्वीट के द्वारा मैं आप लोगों को ये समझाने की कोशिश कर रहा था कि कुछ टाइम पहले ये स्टॉक ने यहाँ पे देखो, ये मैंने सर्कल करके रखा है, यहाँ पे सेम सेटअप दिया था और अगेन वही सेम सेटअप यहाँ पे आ रहा है। और मैंने वहाँ पे लिखा था 342 के ऊपर अच्छा है और 317 के नीचे वीक हो जाएगा। अभी आप यहाँ पे देखो वही सेम डे ये स्टॉक ने यहाँ पे 383.45 का, मतलब जिस दिन मैं ये रिकॉर्ड कर रहा हूँ video उसी दिन ये स्टॉक ने आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो कि 382.35, मतलब इसका सर्किट था 383.45, एवरेज क्लोज नीचे आया है। तो ये कॉन्सेप्ट क्या है ये आज हम लोग डिस्कस करेंगे। और मैं फिर आप लोगों को है ना एक स्टॉक या दो स्टॉक का भी रिसेंट कोई example यहाँ पे बन रहा है, लाइव ट्रेड बन सकता है जो आप देख सकते हो, वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। तो अभी देखो कॉन्सेप्ट बहुत सिंपल है। कभी भी कोई स्टॉक, अगर हम लोग एक example लेते हैं कि भाई फॉर example ऐसा समझते हैं कि एक स्टॉक को ऊपर से रैली करके ये लेवल तक आना है, ठीक है। अभी हम ये लेवल को रेड कर देते हैं। अभी अगर कोई स्टॉक को यहाँ से ऊपर जाके यहाँ तक आना है, अभी हम लोग इसका प्राइस देते थे फॉर example 100 और ये स्टॉक अभी चल रहा है ले लो फॉर example 20 रुपीज़, हम लोग इसको 20 रुपीज़ कर देते हैं। अगर किसी स्टॉक को 20 रुपीज़ से 100 रुपीज़ तक जाना है तो वो कभी भी वन साइड मूवमेंट नहीं करेगा, उसका एक प्रोसेस होता है, वो तरीके से वो 20 से 100 जाएगा। अगर वो वन साइड मूव करेगा 20 से 100 तो बहुत फास्ट हो जाएगा और शायद ये होता ही नहीं है, मेरे हिसाब से तो नहीं होता है, बहुत रेयर केस में होता है ये 20 से 100 एक ही मूव में। अब जनरली वहाँ पे मैंने ऐसा मेरे एक्सपीरियंस से मेरा नोटिस किया है मैंने कि कभी भी कोई स्टॉक है ना 20 रुपीज़ से पहले 40 रुपीज़ होगा, फिर वहाँ पे वो कुछ दिन के लिए कंसोलिडेट करेगा और ये दिन हो सकते हैं 4, 5, 6, 7, कितने भी दिन हो सकते हैं, मिनिमम 3 से 4 दिन हो गए और मैक्सिमम 10 दिन भी हो सकते हैं। उसके बाद वो अपना ये जो रेजिस्टेंस लेवल है ना, समझो ये 40 रुपीज़ का रेजिस्टेंस था, उसको ब्रेक करेगा, फिर से रैली लेगा, फिर से 60 रुपीज़ के आसपास कंसोलिडेट करेगा और फिर कंसोलिडेट ब्रेक करने के बाद फिर से वो समझो 80 रुपीज़ होगा, 80 रुपीज़ के पास फिर से वो एक छोटा सा कंसोलिडेट करके फिर 100 रुपीज़ जाएगा। तो अभी आप यहाँ पे देखो, ये स्टॉक ने 100 रुपीज़ करने के लिए, 20 रुपीज़ से 100 रुपीज़ करने के लिए, मेरी ड्राइंग बहुत ख़राब है तो वो चीज़ पे आप ध्यान मत दीजिए, कॉन्सेप्ट पे ध्यान दीजिए, लॉजिक पे ध्यान दीजिए। ये स्टॉक 20 रुपीज़ से 100 रुपीज़ होने के लिए मतलब इसने 3 अटेम्प्ट किए। 3 अटेम्प्ट कौन से थे? ये पहला अटेम्प्ट, ये दूसरा अटेम्प्ट और ये तीसरा अटेम्प्ट। अभी तीनों अटेम्प्ट में इसके जो ब्रेकआउट्स है, इसके जो कंसोलिडेशन, ये वाले केस में देखो नॉर्मल कंसोलिडेशन है, ये वाले सेकंड वाले केस में ज़्यादा कंसोलिडेशन है, थर्ड वाले example में 2 दिन का या 3 दिन का ही कंसोलिडेशन है। पॉइंट ये नहीं है कि कंसोलिडेशन कितने दिन का है, पॉइंट ये है कि हर जगह पे 2 दिन से ज़्यादा का कंसोलिडेशन है और उसने अपने रेजिस्टेंस को जैसे ब्रेक किया वैसे वो स्टॉक ऊपर जाता है। अभी हम लोगों को swing trading के लिए ऐसे कॉन्सेप्ट को कैसे यूज करना चाहिए? समझो आपने कोई स्टॉक को देखा और वो स्टॉक आप लोगों को ये कंडीशन में मिल गया, तो आप लोगों को आपका ट्रेड प्लान कैसे करना चाहिए? अगर ये स्टॉक ब्रेकआउट करता है अपने रीसेंट कंसोलिडेशन को, तो आप लोगों को ब्रेकआउट कैंडल का लो या फिर वो कंसोलिडेशन का जो पूरा जोन है उसका लो स्टॉप लॉस लगाना चाहिए। ये आपका बन जाएगा स्टॉप लॉस। और अपसाइड में अभी हम लोगों को पता नहीं है ना कि ये स्टॉक कितना ऊपर जा सकता है, तो आप लोग यहाँ पे क्या कर सकते हो एज अ स्विंग ट्रेडर, अगर आपने समझो टेन रुपीज़ का रिस्क लिया है तो आप थर्टी रुपीज़ का या ट्वेंटी रुपीज़ का टारगेट रख सकते हो। जैसे वो आपका टारगेट आ जाता है, या तो आप अपनी sixty, seventy, eighty percent position close कर सकते हो और बाकी की पोजीशन को अपनी कॉस्ट टू कॉस्ट प्राइस से ट्रेल कर सकते हो, या फिर आप जो भी मेथड यूज़ करते हो उससे आप अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल कर सकते हो। अब यहाँ पे देखो, मेरे जैसे ट्रेडर को बीस रुपए से सौ रुपए की जर्नी, मतलब ऑब्वियसली किसे नहीं पसंद आएगा कि मैं ट्वेंटी रुपीस में लूँ और हंड्रेड रुपीस में बेचूं, पर देखो जेन्युइनली ये पॉसिबल नहीं है। एज अ स्विंग ट्रेडर अगर आपको ये पॉसिबल नहीं है कि आप किसी भी स्टॉक में ट्वेंटी रुपीज़ से हंड्रेड रुपीज़ की जर्नी एक ही ट्रेड में ले सको, तो आप लोगों को ये सेटअप्स का वेट करना चाहिए। और जब भी किसी भी स्टॉक में ऐसे सेटअप बनते हैं वहां पे आप लोगों को इसका ट्रेड लेना चाहिए। यही एग्जांपल जीएमडीसी में था। पहले मैंने ये, ये जीएमडीसी देखो यहाँ पे 180 से ये स्टॉक अभी 380 हो गया है, मतलब अगर हम देखें तो ये स्टॉक ऑलमोस्ट दो सौ रुपया चला है, पर हमने ये स्टॉक में दो सौ रुपये की पूरी रैली शायद एज अ स्विंग ट्रेडर मैंने नहीं पकड़ी होगी। अगर मैं आपको इसका मंथली चार्ट दिखाऊंगा ना, तो हाँ, अगर मैं एक बड़ी पोजिशनल ट्रेड की बात करूँ तो पहला ब्रेकआउट यहाँ पे था 220 पे और दूसरा ब्रेकआउट उसका वापस से 265 पे था। अब positional trading, short term trading अलग बात हो गई, swing trading अलग बात हो गई। तो एज अ स्विंग ट्रेडर अगर मैं डेली टाइम फ्रेम को फॉलो करता हूं तो मैंने ये स्टॉक में 180 से लेके 380 तक ये स्टॉक में दो ट्रेड किए और दोनों ट्रेड में मुझे एक डिसेंट प्रॉफिट मिले अपने रिस्क के कंपैरेटिवली। तो ये कॉन्सेप्ट है। अब ये कॉन्सेप्ट को अगर मैं आप लोगों को साइकोलॉजिकली समझाऊँ ना तो बहुत ही सिंपल चीज़ है। वो क्या है मैं आप लोगों को बताता हूँ। जब भी कोई स्टॉक रैली लेता है, ये वाले केस में ट्वेंटी रुपीज़ से फोर्टी रुपीज़ हुआ, तो सब लोगों की नज़र वो स्टॉक पे आ जाती है। और बहुत सारे लोग जो रिटेल ट्रेडर होते हैं जिनको मार्केट के बारे में नहीं पता है, वो ये स्टॉक को यहाँ पे फोर्टी रुपीज़ में ही बाय कर लेते हैं फोमो में आके। पर जो बाइंग प्रेशर पहले होता है ट्वेंटी से फोर्टी का, वो प्रेशर कंटिन्यू नहीं होता है, वो प्रेशर बाइंग वहाँ से होल्ड हो जाती है। उस कारण ये स्टॉक यहाँ पे कंसोलिडेट करता है। और कंसोलिडेशन के पीरियड में जो नॉर्मल ट्रेडर है जिसने फोर्टी रुपीज़ पे ये स्टॉक को खरीदा था, शायद वो इम्पेशेंस होके निकल जाता है और वापस से जब वो फोर्टी वन या फोर्टी टू पे ब्रेकआउट करता है, फिर से वो स्टॉक सिक्सटी जाता है, फिर वापस से वही गलती होती है सारे ट्रेडर्स से, वापस यहाँ पे एंटर होते हैं, कंसोलिडेशन में निकल जाते हैं, फिर वापस से ब्रेकआउट होता है। ये जो साइकिल है वो कंटिन्यूसली मूव करते रहता है। बट अभी ये कॉन्सेप्ट मैंने आप लोगों को समझा दिया, और अगर आप मेरे को ट्विटर पे फॉलो करते हो तो आप लोगों ने देखा भी होगा कि आज मैंने वहां पे लाइव, मतलब मैंने ट्विटर पे आज, मतलब मैं दस तारीख को रिकॉर्ड कर रहा हूँ, मैंने दस तारीख को ये ट्वीट किया था नाइन फोर्टी फाइव ए एम को, और अगर आप यहाँ पे देखोगे तो मैंने तो ट्वीट लेट किया, बट शायद तीन बजे के आसपास ये स्टॉक में सर्किट लग गया था। तो अगर आप लोग एक ये यहाँ पे आप देखो 342 से 383, मतलब एक ही दिन में 40 रुपया, तो ये कोई बुरा नहीं है। और, और एक चीज़ आप लोगों को बता दूं, ये देखो फर्स्ट वाले ब्रेकआउट में यहाँ पे इसमें ब्रेकआउट हुआ था, बट इसका रिजल्ट फास्ट नहीं आया था। सेकंड वाले ब्रेकआउट में इसका रिजल्ट सेम डे आ गया। ये भी हो सकता है कि आपने ट्रेड लिया तो शायद आपका swingtrade 2-3 दिन चले। ऐसा भी हो सकता है कि आपने ट्रेड लिया और आपका ट्रेड का रिजल्ट सेम डे मिल जाए। तो टाइम कोई भी प्रेडिक्ट नहीं कर सकता है, बट हम अच्छे ट्रेड को प्रेडिक्ट कर सकते हैं, और वही मैंने यहाँ पे किया और वही मैंने आप लोगों को समझाया। अभी मेरे पास एक लाइव example है जिसके ऊपर आप आज ध्यान रख सकते हो, उसका नाम है भारत वायर रोप्स। अब देखो अगर हम लोग ये स्टॉक का मंथली टाइम फ्रेम का चार्ट देखें ना, तो ये स्टॉक ने यहाँ पे ब्रेकआउट दिया। अभी आप हमेशा याद रखना मेरा ट्वेंटी रुपीज़ से हंड्रेड रुपीज़ वाला example. तो हम लोग ऐसा सोचते हैं कि ये स्टॉक का ट्वेंटी रुपीज़ यहाँ पे था और अभी हंड्रेड रुपीज़ पता नहीं हम लोगों को कितना ऊपर है, पर ये स्टॉक ने 136 से ब्रेकआउट करके ऑलरेडी 280 तक आ चुका है। पर ये स्टॉक ऑलरेडी 136 पे ब्रेकआउट करके 280 तक आ चुका है। अभी आपको याद है वो ट्वेंटी रुपीज़ से हंड्रेड रुपीज़ वाला example. अभी आप यहाँ पे देखो ये स्टॉक में कितनी बार अपॉर्चुनिटी मिली। अगर आप यहाँ पे देखोगे ये एक अपॉर्चुनिटी मिली थी, यहाँ पे सेकेंड अपॉर्चुनिटी मिली थी, और शायद अगर मैं गलत नहीं हूँ तो यहाँ पे हम लोगों को फिर से एक अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। अभी यहाँ पे मैंने क्या किया, जो रिसेंट ये स्टॉक ने हाई मारा था ना, उसने हाई मार के आ, ये कैंडल का हाई था 278.70, मैंने उसको मार्क कर दिया। अब जिस दिन मैं ये video रिकॉर्ड कर रहा हूँ टेंथ अक्टूबर को ही उसने ये कैंडल को ब्रेक किया है। बट एज अ ट्रेडर आप लोगों का प्लानिंग क्या होना चाहिए आज, अगर ये स्टॉक 280 के ऊपर ओपन होता है फॉर example, ऐसा नहीं है कि 300 रुपया ओपन होगा तो आपको बाय करना है, 281 या 282 के आसपास ओपन होता है तो आप इसको ले सकते हो। अभी इसमें आपका स्टॉप लॉस क्या है, मैंने क्या बोला था, ब्रेकआउट कैंडल के लो को आप स्टॉप लॉस लगा सकते हो या फिर आप कंसोलिडेशन के स्विंग लो को स्टॉप लॉस लगा सकते हो। तो यहाँ पे अगर आप ब्रेकआउट कैंडल के लो को स्टॉप लॉस लगाते हो तो वो स्टॉप लॉस बनता है 262। अभी देखो 280 माइनस 262 अप्रॉक्स 20 रुपीस का आपका रिस्क होता है। तो आप लोगों को 40 रुपीस से लेके 60 रुपीस तक का टारगेट इसमें ऐड करना चाहिए। अब ये swingtrading का कॉन्सेप्ट है, तो शायद ये ट्रेड जैसे जीएमडीसी ने सेम डे 20% सर्किट लगाया, वैसे ज़रूरी नहीं है कि सारे स्टॉक लगाए, अगर ये लगाएगा तो बहुत अच्छी बात है, बट अगर ये नहीं लगाता है तो हमें हमारा रिस्क पता है। और अगर ये मतलब जनरली swingtrading है ना, एक हफ्ते के अंदर कंप्लीट होना चाहिए, अगर नहीं होता है तो आप लोगों को स्क्वायर ऑफ कर देना चाहिए। टाइम स्टॉप लॉस करके भी हमारी चीज़ होती है। तो ये एक example है। दूसरा आप आरईसी का भी देख सकते हो, आरईसी में भी अभी सेम हो रहा है, और आप अगर एनबीसीसी को भी देखोगे तो वहाँ पे भी सेम कॉन्सेप्ट है। तो बस ये कॉन्सेप्ट मुझे आप लोगों को समझाना था, तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर कर दूं। तो आप मुझे बताइए कि आप लोगों को ये कॉन्सेप्ट कैसा लगा, और ये एक swing trading की स्ट्रैटेजी है जिसको आप यूज़ करके डेली बेसिस पे अच्छे ट्रेड ले सकते हो। अभी थोड़ा ये ऐसे बेसिस पे ट्रेड आपको रेगुलरली नहीं मिलेंगे, बट जब भी मिलेंगे अच्छे मिलेंगे, तो वो ध्यान देना, क्वालिटी वाले ट्रेड्स पे ध्यान देना है, क्वांटिटी पे नहीं देना है। एंड बस ये था हमारा आज का ये video. अभी देखो, ये तो मैंने आप लोगों को कॉन्सेप्ट समझा दिया, आप मुझे ज़रूर कमेंट में बताना आप लोगों को ये कॉन्सेप्ट कैसा लगा और ये मेथड आप भी यूज़ करो, मैं बहुत टाइम से यूज़ कर रहा हूँ। अभी आप लोगों के मन में क्वेश्चन होगा कि सर हम लोग स्टॉक सिलेक्शन कैसे करें, तो देखो सिंपल सी चीज़ है, जो भी स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई के पास है या जो भी स्टॉक अपने 52 वीक हाई के पास है, वो स्टॉक में ये मेथड बहुत अच्छी तरीके से काम करता है, क्योंकि हम लोग ट्रेंड को फॉलो करने की कोशिश कर रहे हैं और जो स्टॉक ट्रेंड में रहेगा उसमें ये मेथड बहुत अच्छी तरीके से यूज होगी। तो बस ये था मेरा आज का ये video. आप मुझे ज़रूर बताइए कि आप लोगों को हमारा ये video कैसा लगा। अगर आप मेरे video को लाइक करोगे तो मुझे एक अच्छा मोटिवेशन मिलेगा, और अगर आप लोगों को ये कॉन्सेप्ट पसंद आया है तो अपने फ्रेंड के साथ भी ज़रूर शेयर करिए। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ मुझे आप लोगों को बतानी थी कि मैंने जो मुंबई में मीटअप रखा था उसका रजिस्ट्रेशन हमारा विद इन वन वीक ही पूरा कंप्लीट हो गया। तो अभी हमने मुंबई मीटअप की रजिस्ट्रेशन क्लोज कर दी है, क्योंकि हमारी जितनी सीट्स थी उतनी सीट्स हमें मिल चुकी है। अभी उससे ज़्यादा हम लोग रजिस्ट्रेशन ले नहीं सकते, क्योंकि वहाँ पे जितनी सीट्स है उतने लोगों को ही हम बिठा सकते हैं। तो अगर अभी आप लोग रजिस्ट्रेशन करने जाओगे तो अभी आप लोगों को वो पेज ओपन होगा ही नहीं, आप लोगों को दिखेगा ही नहीं। सिर्फ एक रिक्वेस्ट है, जितने लोगों ने भी रजिस्ट्रेशन की है ना, मेरी उन लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग नहीं आने वाले तो आप हमें कॉल करके या मैसेज करके इन्फॉर्म कर दीजिए, जिसके बेसिस पे हम किसी और को चांस दे सके वहाँ पे आने के लिए। तो बस ये था हमारा आज का ये video. अगर आप लोगों को हमारे ये video पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करिए। अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। मैं मिलूंगा आप लोगों के साथ ऐसे ही कोई नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय।